प्राइमरी पेरिटोनियल कैंसर जो है यह ज्यादातर महिलाओं में होता है और यह हमारे पेट की अंदर की जो लाइनिंग है अब्डॉमन के अंदर की लाइनिंग जिसे हम कहते हैं उसको पेरिटोनियम कहते हैं वो फ्लूइड सिक्रीट करता है और जिसमें की सारे ओर्गन्स हमारे अंदर के जो पेट के ओर्गन्स है वो मूव करते हैं तो यह कई बार जब बच्चा पैदा होता है एम्ब्रियोनिक डेवलोपमेंट में ओवरी के कुछ सेल्स रह जाते हैं जो की पेरिटोनियल कैंसर बनाते है इसके जो मुख्य लक्षन है पेट कई बर फूल जाता है थोड़ा सा भी खाने पर गैस हो जाती है तो लोग इसको सोचते हैं कि गैस है पेट फूला हुआ है वो गैस की वज़े से फूला हुआ है तो गैस की दवाईयां लेते रहते हैं तो हमें इसकी जांच अवश्य करानी चाहिए क्योंकि हमें ऐसे नहीं छोड़ देना चाहिए कि गैस ही है हमें उसका ultrasound कराना चाहिए पेट का ultrasound में ना पता चले तो CT scan कराना चाहिए CT scan में अगर पता चल जाता है mostly इसका CT scan में आ जाता है primary peritonial cancer जो है ये rare type का cancer है इसकी मात्रा जो 6-7 per million population जिसे हम कहते हैं 100,000 population ये world की series हैं इंडिया में और भी कम है तो ये अब क्योंकि diagnose हो रहा है इसलिए हमें पता चल रहा है कि peritonial cancer है पहले ये diagnose ही नहीं होता था